हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik. इस वीडियो लेक्चर के अंदर आपको Indian economic development का चैप्टर नंबर टू का दूसरा वीडियो लेक्चर पेश कर रहा हूं। इससे पहले ये Part टू है, तो इससे पहले आ, हमने लेक्चर नंबर वन के अंदर इंडियन इकोनॉमिक प्लानिंग को समझा, फाइव ईयर प्लानिंग कैसे बनाई गई, कब बनाई गई वो समझा, और अब प्लानिंग कमीशन को खत्म करके हमारे देश की सरकार ने नीति आयोग को बना दिया गया है। तो नीति आयोग कैसे प्लानिंग कर रहा है हमने वो समझा। अब बताऊंगा आपको एक स्टोरी जो हमारे देश की Industrial पॉलिसी को बताएगी। सन 1950 के आसपास से लेकर 1990 की बात इस चैप्टर में करने वाले हैं और सारा फोकस रहने वाला है Industrial पॉलिसी पे। इंडस्ट्रीज का मतलब आप फैक्ट्रीज से मान लो, कंपनीज से मान लो, बिजनेस से मान लो। हमारे देश की सरकार ने कुछ सख्त डिसीजन लिए थे देश के आजाद होने के बाद, और वो डिसीजन को बताया गया Industrial पॉलिसी के अंदर। तो फ्रेंड्स, एक स्टोरी आपको बतानी है देश की इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड, और स्टोरी के अंदर पहला पॉइंट रहने वाला है सन 1948 का। हमारे देश की सरकार ने पहली अपनी इंडस्ट्री की पॉलिसी 1948 में बनाई थी, जिसकी डिटेल आपके कोर्स में नहीं है, सिर्फ नाम जानना है। और इस Industrial पॉलिसी का नाम था Industrial policy resolution 1948। इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूं, वैसे करनी नहीं है। हमारे देश की सारी इंडस्ट्रीज को चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया था सरकार ने, तो इसको फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन बोलते हैं, ठीक है। तो 1948 में जो पॉलिसी बनाई गई उसको तुम छोड़ दो, याद मत करो, ठीक है। इन पॉलिसीज के मतलब जो बना दिया था उसके बाद हमारे देश के अंदर बहुत सारे बदलाव आए, इकोनॉमिक चेंजेस आए, तो इस पॉलिसी पॉलिसी को अपडेट करने की जरूरत पड़ी। तो इस पॉलिसी को खत्म करके 1956 में नई पॉलिसी बनाई गई जिसका नाम था Industrial policy resolution 1956। तो ये वाली पॉलिसी की की फीचर्स आपको पढ़नी है और यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछी जाएंगी। अगर आपको लग रहा है लव सर मेहनत कर रहे हैं, अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दो। आपको जो प्रॉब्लम नजर आ रही है कमेंट सेक्शन में बता दो। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार उसको सब्सक्राइब करो, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ट्वेल्थ क्लास के लिए। और साथ में बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपसे कोई इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो जाए, नोटिफिकेशन आप मिस ना कर दो, क्योंकि हम स्ट्रैटेजी वीडियो लेकर आते रहते हैं जो सिर्फ आपके सामने पढ़ाई का कंटेंट पेश नहीं करती, बल्कि आपको ये बताती है कि आपकी स्किल्स कैसे डेवलप होंगी, आपका करियर कैसे बूस्टअप होगा। और बीच में आपको बताया कि आपको आपका मनपसंद कॉलेज और आपका मनपसंद कोर्स दिलाने का वादा हमने किया है, सीयूईटी की प्रिपरेशन हम कराएंगे आपको, ठीक है। तो दोस्तों मेन फोकस अभी हमारा IPR 1956 में है। जो पॉलिसी सरकार ने यहां पर बनाई उसमें बोला देश के अंदर जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज बनाई जाएंगी उसको हम डिवाइड करेंगे तीन हिस्सों में, category A, category B, category C.
तो बोलती है सरकार कि कैटेगरी ए में वो गुड्स रखी जाएंगी जो हमारे देश की ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, यानी तरक्की में बहुत ज्यादा योगदान देगी। और अगर ये चीजें किसी प्राइवेट बंदे के हाथ में चली गई तो वो नुकसान भी कर सकता है देश का, जैसे कि एटॉमिक पावर जिससे एटम बम बनाया जाता है, तो वो कैटेगरी ए में थी। तो कैटेगरी ए में सत्रह सेवनटीन गुड्स को रखा गया, जिसके एग्जाम्पल दो तीन आपको पता होने चाहिए, जिसमें इंडियन रेलवे थी, एटॉमिक पावर थी, हमारे आर्म्स एंड एमुनिशन, गन वगैरह जो आर्मी के पास प्रोडक्ट्स होते हैं, नेवी के पास होते हैं, ठीक है, डिफेंस आइटम्स वगैरह मान सकते हो आप उनको, वो सब उसके अंदर थे। केमिकल थे कुछ, और कुछ बड़ी industries like aviation industries. Aviation industry पहले 1932 में टाटा कंपनी ने खोली थी हमारे देश भारत के लिए, लेकिन हमारे देश ने सोचा कि वो बहुत क्रिटिकल है हमारे देश के लिए, तो उसको टाटा से ले लिया जाए। तो टाटा से ले लिया था हमारे देश की सरकार ने, उसका नाम रखा था एयर इंडिया। लेकिन अब वो सरकार से नहीं चल रही थी तो टाटा को सरकार ने वापस कर दिया, यानी बेच दिया। तो 2022 की बात बता रहा हूं, अब टाटा के पास ही है वो एयर इंडिया वापस से। तो वो तो चलो बात दूसरी है। सरकार ने बोला कैटेगरी ए में 17 इंडस्ट्रीज रखी जाएंगी, कैटेगरी बी में 12 इंडस्ट्रीज रखी जाएंगी, और ये 12 इंडस्ट्रीज बड़े बड़े बिजनेसेस होंगे, लाइक सीमेंट हो गया, टेक्सटाइल हो गया, जूट हो गया, कॉटन हो गया, जिनसे ज्यादा पैसा कमाया जाता है, ठीक है, इनको भी सरकार शुरू करेगी। लेकिन सरकार अगर स्टार्ट नहीं कर पाई या इसमें विफल रही तो प्राइवेट सेक्टर को मौका दिया जाएगा कि तू इस बिजनेस को आकर कर ले। मतलब ये थोड़ी प्रॉब्लम वाली बात थी। पहले सरकार कह रही है हम शुरू करेंगे, हमसे ना हुआ तो तुम कर लेना, तो ये एक पॉलिसी का नेगेटिव पॉइंट था, समझे। फिर सरकार ने बोला चलो 29 हो गया, ए कैटेगरी में 17 जो 100% गवर्नमेंट ही करेगी, कैटेगरी बी में 12 इंडस्ट्रीज हैं जो गवर्नमेंट करेगी, अगर नहीं कर पाई तो प्राइवेट सेक्टर करेगा। तो इस लाइन को बोलते हैं प्राइवेट सेक्टर ने गवर्नमेंट सेक्टर को सप्लीमेंट किया है, यहां पर सेकेंडरी रोल प्ले किया प्राइवेट सेक्टर ने। फिर सी कैटेगरी में सारी गुड्स जो ए और बी में नहीं है वो सारी गुड्स सी कैटेगरी में है। इसमें ब्रेड, बटर, ऑमलेट, टूथपेस्ट, चीनी, चावल, भिंडी, तोरी, जो मर्जी तुम्हारे मन में आए, जो देश के अंदर लीगल है, वो सारी चीजें काउंट कर लो, वो सब होगी, वो कोई भी प्रोड्यूस कर सकता है। आजादी दे दी उसको प्रोड्यूस करने की, <laughs> तो आजादी तो दे दी, लेकिन साथ में बोल दिया अगर प्राइवेट सेक्टर कोई भी सामान, कोई भी फैक्ट्री, कोई भी इंडस्ट्री खोलता है, उसको सरकार से लाइसेंस जरूर लेना पड़ेगा। लाइसेंस का मतलब दोस्तों एक रिटर्न परमिशन होती है कि सरकार से हम परमिशन मांगते हैं, सरकार बोल देती है हाँ तो ये काम खोल ले, कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, वो लाइसेंस होता है। उसकी भी एक पॉलिसी बनाई थी, उसके बारे में भी आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो हम शुरू कर रहे हैं यहां पर अपनी key features of industrial policy resolution 1956। ये मेन फीचर है। तो इस पॉलिसी की पहली फीचर आपके सामने, ये पूरी पहली फीचर है, ठीक है, ये अकेली फीचर 3 नंबर में आ सकती है, ठीक है। तो दोस्तों ये फीचर बोलती थी पहले नंबर की कि हमारे देश की सरकार ने IPR 1956 में इंडस्ट्रीज को 3 कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। अब मैं सामने से भी हट जाऊंगा, पहले तो आप स्क्रीनशॉट ले लो इस चीज का, आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट्स की तरह काम करेगा।
ठीक है, तीन कैटेगरी में डिवाइड किया, जिसमें कैटेगरी ए में 17 इंडस्ट्रीज थी और ये पब्लिक सेक्टर यानी सरकारी सेक्टर ही इसको बनाएगा, जिसमें एग्जांपल है हवाई जहाज से रिलेटेड इंडस्ट्री जो होती है उसको एविएशन इंडस्ट्री बोलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, एटॉमिक एनर्जी है, ठीक है, 17 होंगी। फिर कैटेगरी बी में 12 इंडस्ट्रीज होंगी जो मेनली गवर्नमेंट सेक्टर के द्वारा यानी पब्लिक सेक्टर के द्वारा ही बनाई जाएगी। इसमें private sector will play the secondary role. इसके एग्जांपल भी कुछ पता लगा लो, कॉटन, टेक्सटाइल, जूट ऐसी इंडस्ट्रीज है, एल्युमिनियम भी इसके अंदर ही है, ठीक है जी। फिर कैटेगरी सी में बोला, यानी कैटेगरी थ्री बोल लो आप इसको, तो इसके अंदर बोला कि जो चीजें ऊपर इंक्लूडेड नहीं है इसमें और इसमें, वो सारी कैटेगरी सी में है। तो ये पहली फीचर थी कि देश की इंडस्ट्रीज को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। अब दूसरी फीचर सुन लो, सरकार बोलती थी अब तुम कुछ भी काम धंधा खोलोगे, कोई भी इंडस्ट्री बनाओगे, उसके लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा। हाँ, ये बात है कि तुम किसी गांव वाले इलाके में, रूरल एरिया, बैकवर्ड एरिया या फिर रिमोट एरिया के अंदर अपनी इंडस्ट्री सेट करते हो तो वहां पर लाइसेंस आपको आसानी से मिल जाएगा, वहां पर आपको कुछ टैक्स में छूट भी मिल जाएगी। वहां पर अगर टैक्स में छूट के अलावा हो सका तो सरकार वहां पर सब्सिडीज यानी पैसों की हेल्प भी करती थी इंडस्ट्रीज की। ऐसा क्यों करती थी? क्योंकि वो चाहती थी कि गांव वाले यानी रूरल एरिया शहरी एरिया के बराबर आए, तो वहां से रीजनल इक्वालिटी थोड़ी बढ़ जाए, इनइक्वालिटी को कम करना चाहती थी, ठीक है। लेकिन अभी तक हाल फिलहाल वो दिख नहीं रही, आजादी के 70-75 सालों बाद भी वो कम नहीं हुई है। क्या आपको पता है कि अभी भी हमारे देश की लगभग 67% पॉपुलेशन का रहने का जो एरिया है वो रूरल एरिया है, सिर्फ 33% के आसपास लोग शहर में रहते हैं, ठीक है। ये रिवील करूंगा आगे। तो दोस्तों ये पहली फीचर थी IPR 1956 की, ये ज्यादा नंबर में आ सकती है। आगे दूसरी फीचर्स देखेंगे तो दूसरे नंबर की फीचर है, क्या बोलती है, private sector industries could be established through a licence from the government. Private sector को कुछ भी खोलना है तो लाइसेंस लेना ही पड़ेगा सरकार से। तो इसके लिए हमारे देश ने, आ, हमारे देश की सरकार ने एक इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग पॉलिसी बनाई थी। इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग या लाइसेंस पॉलिसी मैंने इसको बोल दिया, आप लाइसेंसिंग लिखना। और ये पॉलिसी 1951 में बनाई थी, यानी 1956 से 5 साल पहले ये पॉलिसी बना चुके थे, ठीक है। और बोला गया कि टैक्स में रिबेट दिया जाएगा। रिबेट का मतलब होता है कटौती या फिर छूट दी जाएगी टैक्स में, या फिर दूसरे कंसेशंस दिए जाएंगे। कंसेशन का मतलब भी छूट होता है, ठीक है। जो उन लोगों को जो अपनी यानी प्राइवेट सेक्टर की इंडस्ट्रीज जो बैकवर्ड रीजन के अंदर स्टैब्लिश करेंगे, रूरल एरिया में स्टैब्लिश करेंगे, ठीक है। और बोला गया चौथे नंबर की feature, more importance was given to the development of small scale industries through subsidies and tax concessions. अच्छा, गांव वाले इलाके में जो अपना काम धंधा खोलेगा उसको तो कंसेशन मिलेगी मिलेगी, लेकिन जो बंदा छोटे मोटे काम खोल रहा है, चाहे एरिया कोई भी हो, उसको भी सब्सिडी मिलेगी। कहते थे घर घर बिजनेस होगा, चाहे छोटा मोटा हो, तो देश की तरक्की जल्दी होगी। तो चौथे नंबर का point is also very important, ये जरूर ध्यान रखना है। तो IPR 1956 की चार फीचर्स हो गई है। अब इसके सामने से हट जाता हूं दोस्तों।
इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो। तो मेन बात अब करीब ही जाएंगी, Small Scale Industries होती क्या है, छोटे मोटे काम धंधे होते क्या है, उससे रिलेटेड बात करेंगे और ये बताएंगे कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है। तो अगले पेज में आपके सामने लिखा है Small Scale Industries के बारे में। जब हमारा देश आजाद हुआ फ्रेंड्स, तब तो ऐसा बोला जाता था कि जिस बिजनेस के अंदर 5 लाख रुपए तक इन्वेस्टमेंट हो रखी है उसको बोलेंगे वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है, यानी मैक्स टू मैक्स 5 लाख रुपए, कम से कम कितना भी हो सकता है। लेकिन आज के टाइम में इसकी परिभाषा चेंज हो चुकी है, तो उसके बारे में भी पढ़ना है। एक तो बोलते हैं Small Scale Industries यानी घर के आसपास थोड़ी थोड़ी दूरी पर कुछ फैक्ट्रीज या उद्योग खोले जाएंगे तो उससे एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी, आसपास के लोगों को नौकरियां ज्यादा मिलेंगी क्योंकि जल्दी पहुंच सकता है बंदा वहां पर, और बहुत सारी फैक्ट्रीज होंगी तो बहुत सारे एम्प्लॉयज की जरूरत भी होगी, तो नियर बाय प्लेस के अंदर आसानी से नौकरी मिलने का यहां पर चक्कर था। तो इसके बारे में कुछ की पॉइंट्स पढ़ने हैं और वो देश की तरक्की में अपना पार्टिसिपेट भी कर सकती थी। तो इसके लिए आ, एक आ, हमारे दत्ताचार्य गोपाला कार्वे, ये इकोनॉमिस्ट साहब थे, इनको 1955 में बोला गया कि आप एक कमेटी बनाओ जो फोकस करेगी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री पे। तो फ्रेंड एक कार्वे कमेटी बनाई गई 1955 में, जिसका नाम village and small scale industry committee भी रखा गया। और ये नाम कार्वे कमेटी क्यों रखा गया, ये इकोनॉमिस्ट के पीछे रखा गया, इन्हों का बहुत बड़ा योगदान था इस इंडस्ट्री में। तो एक क्वेश्चन भी आ सकता है कि कार्वे कमेटी किस पर्पज से बनी थी, या कार्वे कमेटी का दूसरा नाम क्या है, कार्वे कमेटी कब बनी थी, ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं। और Small Scale Industries क्या होती है, तो पहले तो ये लाइन सुन लो, at the beginning of the planning यानी 1951 देश की आजादी के आसपास स्मॉल स्केल इंडस्ट्री उसको बोलते थे जिसके अंदर investment did not exceed rupees five lakh, 5 lakh से ऊपर ज्यादा नहीं होती थी। आज के टाइम में उसको बोलते हैं जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम 10 करोड़ की हो जाए, यानी 10 करोड़ से ज्यादा ना हो। यहां पर दो बातें हैं, एक तो इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, इन्वेस्टमेंट का मतलब जो उसके अंदर प्लांट एंड मशीनरी को खरीदा जा रहा है, ठीक है, या फिर उसकी टर्नओवर की बात हो रही है। टर्नओवर का मतलब होता है कितने का सामान वो बेचते हैं, ये मान लो सेल्स की बात हो रही है, ठीक है, या उसकी सेल्स मैक्स टू मैक्स 50 करोड़ हो, ठीक है, तो ये लिमिट रखी गई है। ये आज के टाइम में डेफिनेशन है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की, ठीक है। इसके अलावा और कैटेगरी भी आपको बताऊंगा, लेकिन स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ने हैं जो कि 3 नंबर तक के आ जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि दोस्तों अपने देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में ये पार्टिसिपेट करती है, ज्यादा लोगों को नौकरियां मिल जाती है यहाँ पर, ठीक है, और जरूरत है इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने की बड़ी बड़ी फर्म से। यार मान लो एक एग्जाम्पल के तौर पे बना रहा हूं कि हमने एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री खोली पेन बनाने की या बिस्किट बनाने की, बिस्किट बनाने की मान लो, फिर एक बड़ी फर्म भी है पार्ले या ब्रिटानिया जो बिस्किट बना रही है, वो हमें जीने थोड़ी देगी। स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हम सॉफ्ट सॉफ्ट ड्रिंक्स बनाने की खोल सकते हैं, अब पेप्सी और कोक हमें जीने थोड़ी देंगी, वो कंपटीशन में बीट कर देंगी। तो इन छोटी छोटी फर्म्स को प्रोटेक्शन की जरूरत है। प्रोटेक्शन की क्या जरूरत है इनको, देखो इनको यार एक तो इनके लिए आ, रिजर्वेशन ऑफ प्रोडक्ट होने चाहिए। रिजर्वेशन ऑफ प्रोडक्ट का मतलब कुछ ऐसे गुड्स को डिक्लेयर कर दो जो सिर्फ Small Scale Industries ही बनाएंगी, बिग इंडस्ट्रीज बना ही नहीं पाएंगी। तो सरकार को ये रूल पास करना पड़ेगा, उसमें तो फिर कंपटीशन भी नहीं होगा, बीट भी नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो ऐसा होना चाहिए यहां पर। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना होगा। फिर यहां पर लिखा है दोस्तों MSME, लिख देता हूं यहां पर micro small and medium enterprises, ठीक है। तो MSME की फुल फॉर्म ये लिखी हुई है। हमारे देश ने अब तीन कैटेगरी कर दी है, बोला कि Small Scale Industries के अलावा दो कैटेगरी और होती है, एक इससे छोटी भी होती है माइक्रो और एक इससे बड़ी भी होती है मीडियम। और इससे रिलेटेड कानून पास करा गया 2006 में। 2006 में इन तीनों की परिभाषा बताई गई, माइक्रो क्या होती है, स्मॉल क्या होती है और मीडियम एंटरप्राइज क्या होते हैं, इसके बारे में आपको जानना है। स्मॉल के बारे में तो आपके सामने पीछे लिखा हुआ था। स्मॉल ये है जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट मैक्स टू मैक्स 10 करोड़ हो और सेल्स का टर्नओवर 50 करोड़ का हो। लेकिन आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देता हूं कि 2006 के बाद इस एक्ट में अपडेट आया और 2018 में इसमें थोड़े से बदलाव किए गए। 2018 के बदलाव में यह बताया गया कि इसका टर्नओवर, Small Scale Industries का टर्नओवर 50 की जगह 75 करोड़ तक का अलाउड है। मतलब जिसका टर्नओवर 75 करोड़ तक का भी होता होगा उसको स्मॉल स्केल इंडस्ट्री की कैटेगरी में मान लेंगे, ठीक है। तो फिर बात आती है यहां पर कि ये माइक्रो इंडस्ट्रीज क्या होती है। तो दोस्तों माइक्रो इंडस्ट्रीज वो होती है जिसके अंदर 5 करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट हो रखी हो, ठीक है। स्मॉल तो आपको पता लग गया 10 करोड़ तक की है। अब 10 करोड़ से ज्यादा वाली जो है वो मीडियम में आएगी। इनकी डेफिनेशन पे आपको फोकस नहीं करना, बेसिकली जितना मैंने बताया उतना ध्यान रखना है। Small Scale Industries पे आपका फोकस होना चाहिए। तो अब ये आता है कि यार सरकार इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही थी, प्राइवेट सेक्टर को अलाउड नहीं था काम धंधे खोलने के लिए, ऐसा क्यों था? देखो एक डर का माहौल तो था ही सरकार के पास भी और प्राइवेट सेक्टर के पास भी। जब हमारे देश को आजादी मिली ना तो प्राइवेट सेक्टर के पास इतना पैसा नहीं था कि वो कुछ काम धंधा अपनी इन्वेस्टमेंट से खोल सके, समझ रहे हो। और किसी किसी के पास था तो सरकार को यकीन नहीं था कि ये सही से चला पाएगा या नहीं चला पाएगा। तो शुरू में सरकार ने ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, सरकार ने ही जबरदस्ती सारे काम अपने हाथ में लिए और धीरे धीरे करके देखो अब सब ओपन कर दिया, सब सब कुछ काम कर सकते हैं। तो ईयर 1991 में इन पॉलिसीज को अपडेट किया गया। तो 1991 के अंदर ये पॉलिसी मेजर तरीके से अपडेट हुई कंट्री में। तो थर्ड चैप्टर जो है वो 1991 के ऊपर है, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट बनाए गए हैं। Role of public sector in the industrial development. Public sector का मतलब सरकार का रोल क्या था? तो सरकार का रोल ये था, shortage of capital with private sector की समस्या से प्राइवेट सेक्टर जूझ रहा था, यानी ये सब आ, रीजंस हैं कि सरकार ने क्यों इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, ठीक है। ये प्रॉब्लम्स विद प्राइवेट सेक्टर है, इनके पास पैसे नहीं थे, दूसरी बात इनके पास कोई इंसेंटिव नहीं था कि तू काम धंधा शुरू कर दे, कोई एनकरेज नहीं कर रहा था, सरकार भी क्यों एनकरेज करेगी, सरकार को भी लगता था फिर कि ये प्रॉब्लम में है। फिर ऑब्जेक्टिव ऑफ सोशल वेलफेयर सरकार सेटिस्फाई करना चाहती थी। अभी देश आजाद हुआ है तो लोग प्रॉफिट कमाने पे ज्यादा ध्यान ना दे, पब्लिक को रीजनेबल प्राइसेस पर अच्छी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करने की कोशिश करे। तो यहां पर सोशल वेलफेयर सरकार मैक्सिमाइज करना चाहती थी, ठीक है दोस्तों। तो ये तीन प्रॉब्लम्स थी प्राइवेट सेक्टर के साथ, जिसलिए सरकार ने अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना यहां पर शुरू किया और इंपॉर्टेंट समझा, ठीक है। तो अब मैंने आपको Industrial पॉलिसी के बारे में वो सब पढ़ा दिया है जो आपको पढ़ना जरूरी है। अब इस चैप्टर में बचा क्या है? इस चैप्टर में फ्रेंड्स अभी आपके सामने एग्रीकल्चर पॉलिसी बच गई है, और जिसमें ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ना है। फिर बच जाएगी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जिसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी पढ़नी है, और ये चैप्टर हो जाएगा खत्म। उसके बाद आपको क्या करना है, एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, आपको ये होमवर्क की तरह अपने कमेंट सेक्शन में इसका रिप्लाई करना है, सही क्या है, ईमानदारी से करना क्योंकि लास्ट में पूछ रहा हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन है ये, how many industries have been reserved for the public sector under industrial policy resolution 1956। 1956 में जो Industrial पॉलिसी बनाई थी उसमें गवर्नमेंट सेक्टर के हिस्से में कितनी इंडस्ट्रीज रिजर्व कर दी गई थी, मतलब ये सिर्फ गवर्नमेंट ही प्रोड्यूस कर सकती है और कोई नहीं। तो कितनी थी, ऑप्शन आपके सामने है 17, 21, 15, 22। आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। तो इसके ऊपर अगला वीडियो लेक्चर भी बनने ही वाला ऑब्वियसली, जिसके अंदर हम इसको कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो लेक्चर में दोस्तों इतना ही। अगर आपको लगता है कि मेहनत हो रही है तो प्लीज प्लीज अपने फ्रेंड्स को बोलें कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, नमस्कार।